स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज की online classes में आप लोग का फिर से स्वागत है। आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं उसका नाम है Water Pollution, यानी कि जल प्रदूषण। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। Water Pollution. जल प्रदूषण का मुख्य कारण मानव या जानवर की जैविक या फिर औद्योगिक क्रियाओं के फलस्वरूप पैदा हुए प्रदूषकों को बिना किसी समुचित उपचार के सीधे जल धाराओं में विसर्जित कर दिया जाना है। जल में विभिन्न प्रकार के हानिकारक पदार्थों के मिलने से जल प्रदूषित होता है या फिर जल प्रदूषण होता है। इसके प्राकृतिक कारण क्या हैं? वर्षा के जल में उपस्थित गैसों और धूल के कणों के मिल जाने से उसका जल जहाँ भी जमा होता है वह जल प्रदूषित हो जाता है। इसके अलावा जब कुछ अपशिष्ट पदार्थ भी इसमें मिलते हैं तब भी यह जल प्रदूषित हो जाता है। दूषित पदार्थ के क्या कारण हैं? इसमें कार्बनिक, अकार्बनिक सभी प्रकार के पदार्थ जो नदियों में नहीं होने चाहिए इसी श्रेणी में आते हैं। जैसे कपड़े या बर्तन की धुलाई या फिर जीवों या मनुष्यों के साबुन से नहाने पर यह साबुन युक्त जल शुद्ध जल में विलय हो जाता है, जिससे जल प्रदूषण फैलता है। इसके ऊष्मीय कारण भी हैं, जैसे कई बड़े कारखाने वस्तु आदि को गलाने हेतु बहुत गर्म करते हैं। इसी के साथ उसमें कई ऐसे पदार्थ भी होते हैं जिन्हें कारखानों में उपयोग नहीं किया जाता। उसे कहीं और डालने के स्थान पर वह उसे नदी में डाल देते हैं, जिसके कारण नदी का पानी दूषित हो जाता है और प्रयोग करने योग्य या फिर पीने योग्य नहीं रह जाता। गाँव में भी इस, इस पानी को दूषित करने के कई तरीके हैं, जैसे कि गांव के लोगों के तालाब नहरों में नहाने, कपड़े धोने, पशुओं को नहलाने, बर्तन साफ करने आदि से भी ये जल स्रोत जो भी हैं यह प्रदूषित हो जाते हैं और वहाँ का जल दूषित हो जाता है। इससे मनुष्य के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है? जल प्रदूषण से मनुष्य के जीवन पर कई तरह से प्रभाव पड़ते हैं। प्रदूषित जल पीने से मानव में कई तरह के रोग उत्पन्न होते हैं, जैसे हैजा, पेचिश, क्षय, उदर संबंधी आदि कई तरह के रोग उत्पन्न होते हैं।
दूषित जल समुद्री जीवों व वनस्पतियों को भी नष्ट कर देते हैं और समुद्र का पर्यावरण संतुलन भी बिगड़ जाता है इससे। अब इसके क्या-क्या उपाय हो सकते हैं? जल प्रदूषण के कई उपाय हैं। नदी या अन्य किसी जल स्रोत में अपशिष्ट बहाना व डालना गैर कानूनी घोषित कर प्रभावी कानूनी कदम उठाए जाने चाहिए। दूसरा, कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट के निष्पादन की समुचित व्यवस्था की जानी चाहिए। अगला, पानी में जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए रासायनिक पदार्थ जैसे ब्लीचिंग पाउडर आदि का उपयोग करना चाहिए। समाज में, जनसाधारण में जल प्रदूषण के खतरे के प्रति चेतना उत्पन्न करनी चाहिए। लोगों को जल के महत्व के बारे में जागरूक करना चाहिए और उन्हें यह बताना चाहिए कि जल हमारे जीवन के लिए किस प्रकार महत्वपूर्ण है।
आई होप बच्चों आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे अंक इंडिया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।